भाग्य कर्म लाभाचा महिना शुभसंके तांचा इच्छा पूर्ण नहीं होती तो क्रोध बढ़ता है और इच्छा पूर्ण हो जाए तो लोब बढ़ता है इसी लिए जीवन के हर स्थिति में दहील्य सईयम बनाये रखना ही श्रेश्टता मानी जाती है कृतिका नक्षतराचे तीन चरन, रोहिनी नक्षतराचे चार चरन आडि ब्रुग नक्षतराचे दोन चरन अश्अएका नौ चरन आनी रुषब राशी निर्बान जालिया है प्रुथ्वित अत्म आचीज तीर रास मन्जे व्रुषब रास होए। शुक्र देव तुमजा राशी चे स्वामे आहेत। नमस्कार। में आश्ट्र गुरु लॉक्टर जोती जोशी सर्व जोतीश प्रेमी वभ्यासकांचा मनपूर्वक स्वागत करते है। आपन फेब्रुआरी दोनजार तेवीस महिन या महिनाच राशी वहिष्च समझुन गेता होत। त्या मदे आज आपन व्रुषब राशी चा जातकान सठी हा महिना कसा राही यावर सविष्थर जर्जा करणा रहोत। विविद द्रुष्ट कोना तुन या महिनातील ग्रह स्थितीच शास्त्रोक्त विश्लेशन करणा रहोत। सोबत अच विडियोचा शेवटी मी तुमाला या महिनात करावायाचे विशेशुपाय सांगना रहे। त्या मुले विडियोच शेवट परंत बगा। विवति मत्वाचे द्रुष्टीनेजवया आपन विचार करतो तेवा राशी स्थिती अत्यन्त महत्वााची खरते। प्रुशब राशीचे स्वामी शुक्र देव या महिनात कर्मस्तानात मित्राचा राशीत मित्रा सह और बुद्धिमान मानले जानारे कुम्म राशीत विराजबाना हेत। त्या मुले तुम्ही अत्यंत कर्मों प्रदान रहाल 15 फेबरुवरी रोधी शुक्र देव मीन राशीत मन्जे तुम्हा लाभ स्तानात प्रवेश करते। महत्वाची बाब मन्चे मीन राशीत शुक्र देव उच्छी चे होतात। जो उतिश्णी अमानुसार राशी स्वामी जेवा लाभात अस्तो तेवा भरभरुन लाभ प्राप्त होतो। अर्थात त्या दुरुष्टी ने तुम्हा व्यक्ति मत्व देखिल सम्रुद्ध होना रहे। तुम्हा अनेक इच्छांची पूर्ती होना रहे। आथा लाभ मंजे केवल आर्थिक लाभ असा अर्थ प्रत्य ठिकाडिंगे हुनाये। पत्रिके नुसार लाभ मंजे इच्छा पूर्ती होय। आपलिया महान रुषिमुनिन्नी जेवा पत्रिका पनोली तानी एकादस्तानाला इच्छा पूर्ती चस्तान असनाओ दिला। कायानु रूप्तो शब्द बदलत केला आणि आस्ताला लाभ मंजे आर्थिक लाभ असा मंदला जातो। धन कुटुम्ब वाणी या दुरुष्टी ने विचार केला आस्ता। रुषब राशी साथी बुधदेवान चीस्तिती अत्यन्त महत्वाची ठरते। काड़ते तुमचे द्युतिये शाहित। बुधदेव साथ फेबरुवारी परंत धनु राशीत विराजबाना है। त्या नंतर ते मकर राशीत प्रवेश करती। गेली आने एक दिवस। बुधदेव धनु राशीत निर्बली अवस्तेत आणि तुमचे आस्तम स्थानात विराजबाना है। त्याचा कुठे तरी एक नकारात्मक प्रभाव तुमाला नकीत जानावला से। साथ फेबरुवारी रोजी ते मकर राशीत पंजे तुमचे भाग्य स्थानात प्रवेश करती। बुधदेव तुमचे साथी पंचमेश तेकिलाहेत। त्या मुले तैंचा भांध्य स्थानात जान हे धन कुठुम्ब वाणी या तीनही दुरुष्टी ने तुमचे साथी लाबदायक रही। धनाचे विविद मारक नेर्माल होती तुमचे वाणी प्रगल्ब हुई। कउटुम्बी काईक्के दिसु ने थोड़क्या ताने कर्था नी हे अत्यनत लाबदायक स्थिती आपल बढ़ुशक्तो। तसच 27 फेबुरुआरी रोजी बुधदेव कुम्भ राशित प्रवेशकरती तान्चे गोचर देखिल तुमचे साथी शुभ असल्या मुए। साथ फेबुरुआरी नंदर चाहकाल एकंदरी तस तुमचे साथी लाबदायक रहील तैचा सदुपयोग करा। पराक्रम परिश्रम या दुरुष्टी ने विचार के लासता। रुषब राशी मोलता हा परिश्रमी लुकांची रास पादले जाते। तुमचे राशी चा मोधचिन्न बईला है जो अत्यंत परिश्रमी प्राणी मणुन वळखला जातो। बैला सार्ख आधी प्रचन्द परिश्रम करना और त्या नंतर शांत पड़े रवन्थ करना हा सभा तुमचे दिशुने तुम्ही खुब परिश्रम करता और त्या नंतर खुब विश्राम देखिल करता। हीज बाब या महिनाते ही गढ़ू नेई तुमचे परिश्रमातुन लाभ प्राप्त करना चे भरभरून योग या महिनाता है त्याचा उपयोग करून गया। वास्तु वाहन जमीन सुखशानती या दुरुष्टी ने विचार के लास्ता चतुर्थेशाची स्थिती अत्यनत महत्वाची ठरते। रुषब राशीचे चतुर्थेश पंजे रवी दे होए त्याँचा गोचर मकर राशीतुन शुरूआ है। तेरा फेब्रुआरी रोजी ते कुम्भा राशीत प्रवेश करतील। तीथे तांचे आदर्शे शत्रू असलेले। शनी देव विराजबाना हेत रवी आणी शनी हे पिता पुत्र असले तरी ते एक मेकांचे आदर्शे शत्रू मानले जातात। तेर दोगांची द्रुष्टी तुमचा चाथूर्थ स्ताना और पडेल। त्या मुले एक्खी कडे वास्तु योग निर्माण होतील। आणी दुसरी कडे त्या संबंधित व्यवारात थोड़ासा विलंब देखिल तुमाला जाणवेल। मुणुन तशी मानसिक तयारी तुमी करून गया। शिक्षण, संतती, प्रेम विवाह, आयोजित विवाह। या सर्वद रुष्टी ने जवापन गिजार करतो, तेवा व्रुषब राशी साथी बुधदे वात्यनत महत्वाचे खर्तात। कणते तुमचे पंचमेश देखिला हैत। माक्चाच महिनयात राशी बविश्यात आमी तुमाला सावत केला हुत कि या काला तुमची प्रेमात फसंडू हो शकते। तो योग या महिना तेही 10 फेबरवारी परंत राहील। त्यान अंतर परिस्थिती बदलेल। तेवा बर्यापईकी चांगले मित्रखिवा महित्रीन तुमचे आविश्यात एड़याचे योग निर्बाण होतील। शेक्षणिक दुरुष्ट्या रुषब जातकान साथी हा काला अत्यनत उत्त महित्ता है। विशेश्ता जे जातक, अकाउंट, अर्थशास्त्र, इंजिनेरिंग शेत्रात शिक्षण गेता है। तरना खूब ओठ योश या कालात फ्राप्त हो शकता। मणून या कालात तुम्हे अभ्या सतील परिश्रम वाडवाईला है। याज बरोबर उपवर रुषब जातकान साथी या महिन्यात विवह संबंद जुडूर नहिन्याचे योग देखिल नेर्मान होता है। योग जोडिदार तुम्हाला या कालात प्राप्त हो शकतो मण त्या दुरुष्टीने प्रहेतन वाडवावें। नवु पुस्तकालेली आहेत अभ्यासकानना अत्यनत सोप्या भाषेत शास्त्राच ग्न्या निथे प्राप्त होई त्याचा आवश्य लाभगया। प्रवाया नक्खीच करतेल। स्पर्दक तुम्हाला त्राज देलाचा प्रहेतन करतेल। अश्या कालात जर तुम्ही कोल्टाची तारीक कसेल। तुम्हा सथी गर्जेच रहेल। थोड़क्या त्या सर्व दृष्टीने हा महिना तुम्हा सथी थोड़ा कालजीचा सावद्धानी बालग्णाचा रहील। ही बाब लक्षात घ्या। नोक्रीव व्यावसा या दृष्टीने विचार केलास्ता जे व्रुषब जातक नोक्री करता है त्यांचा सथी यहा कालखंड उत्तम मनताईल। विशेष्टा महिना तिल पहिले 15 दिवस तुम्हे कर्म अत्यंत उत्तम रहतील। आणि नंतर चे 15 दिवस लाभदायक राखतील। माघिल काई काला पासुन जांची पद्दो नत्ती कुठ्या दरी कालडाने और कुण रहली असेल तान्ना ती आता आच्छानक प्राप्त हुशकते। विवसाइक जातकान्ना मात्र परिश्रमा शिवाय पर्याय नाही। किम्म हुना, परिश्रमाचा बाप्तिते ही थोड़े आड़ थले, तुम्चा साथी नेरपानों शकतात। विशेश्ता महिना चा पहिल्यापंदर वाड़ात ही स्थिती निमानों हुशकते। थोड़क्यात नोक्री करनारा जातकान साथी हा मैना यशाचा तो व्यावसाइक जातकान साथी परिश्रमाचा रहे। जेव रुषब जातक परदेशात आहेथ त्यानचा साथी हा काल प्रगती चा मनताई। शिक्षरा साथी नोक्री साथी व्यावसाय साथी अश्या कुठला ही कारनाने जेव रुषब जातक परदेशात गेले आहेथ त्यानना या कालात शुबसंधी प्राप्त होना रहेथ ब पणुन तरनी या कालाचा सदुपयोग करावा। पणुन तरनी या कालाचा सदुपयोग करावा। एकतर लाभस्तानात सर्वज ग्रह शुबह भलो प्रदान करतात। गुरु अनी शुक्र देवान चारके दोन मोठे शुबह ग्रह तुमचा लाभस्तानात रहती। त्याते ही गुरु महाराच स्वर राशी चे तो शुक्र देवा उच्ची चे असनारा है। उन्जे एकंदरित लाभाचा आनेक संधी तुमाला या कालात प्राप्त होती। मनुन या कालाचा उपयोब करून गहवा। कर्माचा द्रुष्टी ने विचारके लास्ता रुषब राशी साथी शनी देवान ची स्थीती महत्वाची ठरते। कार्ण ते तुमचे कर्मेश देखिला है। महत्वाची बाब मंजे ते तुमचे कर्मस्थानात विराजबाना है। राशी स्वामी शुक्र देव देखिल महिन्याच्या पहिल्या पंदरवाडात कर्म स्थाना तस्ति, मन्जे कर्माने लाभ प्राप्त होन, हाँ एक सुंदर योग तुमचा सथी निर्मान चालेला है। कोंता ही प्रश्ण शान्त पड़े सोडवा पुडे चालत रहा। अशा सल्ला तुमाला देखिल महिन्याच्या प्राप्त होना रहे। प्रत्यक दिवसा कुणा साथी कधी ही सारका नस्तों काही दिवस शुभ तर काही दिवस तान चलावाचे जाताथ। त्या दुरुष्टिने विचार के लास्ता रुषब राशी साथी या मैनातील एक अक्रा अनिकुणा मिस हे दिवस शुभ तर आठ सत्रा अनि सवीस हे दिवस तनावाचे संगर्शाचे रहतील। ही बाबलक्षा ध्यून काबांचे नियोजन करा। ही बेश राशीत केतू तूल राशीत विराजमाना हे या स्तीतिवर उपायमन्जे तुमच्या राशीचा मंत्र आक्रा वेला राहुचा मंत्र 4 वेला अरी केतुचा मंत्र दोन वेला या पद्धतिने मंत्र मना मात्र राशीचा मंत्र सकाली मनावा तर राहुव केतुचा मंत्र सकाली अक्राते बाराचा दर्बान मना त्या नुसार उपाय मनुन दुशब राशीचा मंत्र मन्चे आधी राशीचा मंत्र सांगते ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमाहा त्यान अंतर राहुचा मंत्र ओम भ्राम भ्रीम भ्रोम सह राहावे नमाहा आणि शेवटी केतुचा मंत्र ओम स्त्राम स्त्रीम स्त्रोम सह केतवे नमाहा या पद्धतिने मंत्र मनाईचे आहे जाचे तुमाला त्यंत शुभ परेणाम प्राप्त होती। यूटूबची कार्य अप्रणाली ही मुख्यता लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और चालते। प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब दी चैनल। धन्यवाद, शुभम भोतु, जय जोतिश।